नमस्कार, पत्रिका टीवी की इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूँ विकास सोनी। अब आपको मोहम्मद साहब की जीवनी marwadi में भी पढ़ने को मिलेगी। जी हाँ, और ये काम किया है झुंझुनू के Rajiv sharma ने। Rajasthan के झुंझुनू जिले में कोलसिया गाँव में रहने वाले Rajiv sharma ने पैगंबर हजरत मोहम्मद साहब की जीवनी marwadi में लिखी है, जिसका नाम है पैगंबर रो पैगाम। राजीव का कहना है कि ईद के मुबारक मौके पर देशवासियों के लिए उनकी ओर से ये तोहफा है ताकि हिंदुस्तान में सद्भाव का माहौल रहे। इससे पहले राजीव marwadi में हनुमान चालीसा, marwadi में आचार्य महाप्रज्ञ जी के उपदेश और उर्दू में श्याम चालीसा का अनुवाद कर चुके हैं। उन्होंने बताया कि पैगंबर हजरत मोहम्मद साहब की जीवनी को marwadi में लिखने के पीछे उनका ये मकसद था कि जो लोग उनके उपदेशों को उर्दू में नहीं समझ पाते, उनको अपनी भाषा में लिखकर सद्भाव का संदेश दिया जाए। उन्होंने कहा कि विश्व में बढ़ते आतंकवाद को कुछ लोग पैगंबर साहब से जोड़कर देखते हैं कि Quran की आयतें आतंकवाद की निंदा करती है और हजरत मोहम्मद ने हमेशा इंसानियत का पक्ष लिया था। सुरेश शर्मा, पत्रिका टीवी, Rajasthan. झुंझुनू के Rajiv sharma हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है, आइए उनसे बात करते हैं। राजीव जी, पहले तो आपको ढेर सारी शुभकामनाएँ मोहम्मद साहब की जीवनी को marwadi में लिखने के लिए।
सर धन्यवाद।
मेरा प्रश्न यह है कि आखिर मोहम्मद साहब की जीवनी को marwadi में लिखने के पीछे आपकी मुख्य वजह क्या रही?
लोगों के बीच गलतफहमियों को दूर करना। आज हम देखते हैं कि धर्म को लेकर लोगों में इतनी ज़्यादा गलतफहमियाँ हैं, लोग इसको असहिष्णुता का नाम देते हैं, मैं इसको गलतफहमी का नाम देता हूँ। दरअसल हमारे दिलों के बीच जितनी ज़्यादा गलतफहमियाँ एक दूसरे को लेकर रहेंगी, हमारी भावनाएँ उन लोगों एक दूसरे के प्रति उतनी ही खराब होंगी।
गलतफहमियाँ किस तरह की गलतफहमियाँ?
गलतफहमियाँ इस तरह की, जैसे हम पैगर-, पैगंबर मोहम्मद साहब को लेकर देखें, पैगंबर साहब की, पैगंबर साहब के जो पैगाम है उसके बारे में लोगों का ये मानना है कि वे विदेशी थे, उन लोग, उनके जो उपदेश हैं वो सिर्फ अरब वालों के लिए हैं, जबकि अच्छाई के लिए न कोई सरहद होती है, न उसका कोई देश, न कोई देश होता है, न उसका कोई खास मजहब होता है।
न कोई धर्म होता है।
वो पूरी इंसानियत के लिए होती है और पूरी दुनिया के लिए होती है। पैगंबर साहब की जीवनी को अगर आप उठाकर देखें तो उसमें ऐसी कई कई बातें हैं जो जितनी अरब वाले के लिए उपयोगी हैं उतनी रूस वाले के लिए भी ज़रूरी हैं और उतनी हिंदुस्तान के लिए ज़रूरी हैं।
राजीव जी, आतंकवाद और इस्लाम को जोड़कर देखा जा रहा है, इस पर ये धार्मिक पुस्तकें Quran या मोहम्मद साहब का, इनके ऊपर क्या कहना है?
देखिए, इसमें मैं सिर्फ एक बात कहूँगा, Quran की कोई भी अगर आप आयत उठाकर देख लीजिए, किसी भी सूरह को पढ़ लीजिए, उसमें कहीं पर भी आतंकवाद का समर्थन नहीं किया गया है। और Quran पढ़ने से पहले आपको पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ना चाहिए, जिन पर Quran उतरा था। आप उनकी जीवनी को पढ़कर देखिए, उन्होंने पूरे जीवन में सिर्फ और सिर्फ इंसानियत की बातें की थी। जो आदमी अपने दुश्मन को भी माफ़ करने का हौसला रखता है वो आतंकवाद की बात कैसे कर सकता है?
तो राजीव जी, इस पूरी, अ, अ, मोहम्मद साहब की जीवनी को marwadi में लिखने में आपको कितना वक्त लगा?
किताब को लिखने में मुझे एक साल लगा और इसकी तैयारी के लिए मुझे कम से कम दस साल लगे। दस साल इस चीज़ को लेकर लगे कि कण भर लिखने के लिए आपको मन भर पढ़ना पड़ता है। जो भी चीज़ आप अगर लिखें तो पूरी ज़िम्मेदारी के साथ लिखें और उसमें कुछ गलतियाँ न रह जाएँ। तो इसके लिए दस साल तक मैंने सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई की, जो विश्व के बड़े बड़े जो विद्वान हैं उनको पढ़ा और उनकी किताबें पढ़ने के बाद जैसा मैंने समझा उसको अपने नज़रिए से बयान किया है। तो एक साल मुझे लिखने में लगे और दस साल जो है इसकी तैयारी करने में लगे।
और इस किताब को लिखने की प्रेरणा आपको किन से मिली?
किताब को लिखने की प्रेरणा कई चीज़ों से मिली, लेकिन मैं ख़ास तौर से कहूँगा कि पैगंबर साहब का जीवन जो है वही सबसे बड़ा प्रेरणा स्रोत है।
बांग्लादेश में जो भी हमला हुआ उसमें आतंकवादियों द्वारा कहा गया कि Quran की आयतें पढ़कर सुनाई जाएँ।
दरअसल बांग्लादेश के हमले पर तो मैं सिर्फ एक बात कहूँगा कि वे लोग जिहादी नहीं फसादी थे।
क्या Quran में या कहीं पर मोहम्मद साहब ने ऐसा कहीं ज़िक्र किया है?
जी नहीं, हरगिज़ नहीं। Quran में जिस तरह का मैं भी बता चुका हूँ, Quran में साफ साफ लिखा गया है कि जिसने एक बेगुनाह को कत्ल किया उसने पूरी इंसानियत का कत्ल किया। और इसमें एक चीज़ मैं और इसका जिक्र करना चाहूँगा कि आतंकवादियों ने वहाँ पर बंधक बनाए लोगों से कहा था कि आप Quran की आयतें सुनाइए तो हम आपको जाने देंगे, जबकि आप Quran उठाकर देख लीजिए, Quran में कहीं पर भी नहीं लिखा कि Quran, जो Quran की आयत जिसको कंठस्थ होगी उसी को जिंदा रहने का हक है, ऐसा बिल्कुल नहीं लिखा है। Quran को पढ़ना अच्छी बात है और उसको जीवन में उतारना अच्छी बात है। Quran को रटना भी एक हद तक समझ में आता है कि बिल्कुल अच्छी बात है, लेकिन ये कहाँ तक सच है कि अगर आप Quran की आयतें नहीं सुनाएँगे तो हम आपका जो है गर्दन कलम कर देंगे। ये तो बिल्कुल जो शैतान का काम है।
तो राजीव जी, आपको फिर से बहुत बहुत शुभकामनाएँ मोहम्मद साहब की जीवनी को marwadi में लिख, लिखने के लिए और हमारी ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएँ। तो पत्रिका की खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। देश और प्रदेश की ताजा खबरों के लिए देखते रहिए पत्रिका टीवी। नमस्कार।